दोस्तों, अगर आपको CGPSC PRELIMS से फेल होना है तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर करना चाहिए। पहला कि आप ये मान के चलिए कि हर चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ आपके आंखों के सामने आ रही है वो हर कुछ एग्जाम में आ सकता है। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान में रखनी है वो ये है कि पास्ट ईयर क्वेश्चन मत देखिए। अगर आप पास्ट ईयर क्वेश्चन देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और कौन सी चीज़ें कम इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज़ें आप कर सकते हैं ये है कि आप समझ सकते हैं कि आप बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट हैं और एक बार आप किसी चीज़ को पढ़ लेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगी। चौथी चीज़ जो आप कर सकते हैं वो ये है कि इंडियन हिस्ट्री में इतना ज़्यादा फोकस करें और बाकी इंडियन जीएस के सारे सब्जेक्ट छोड़ दीजिए, इंडियन हिस्ट्री को आपको अपना छोटा भगवान मान लेना है। पांचवी चीज़ आपको ये करनी है कि आप तो ज्ञान के लिए पढ़िए, एग्जाम एग्जाम तो निकलते रहेगा, आपको प्योरली ज्ञान अटेन करने के लिए पढ़ना है दोस्तों। छठवीं चीज़ आप कर सकते हैं कि खूब फैक्ट्स के पीछे भागो, कौन सा डेट कौन सा डेटा, इन सबको ऐसा भगवान मानो और इसी को रट के आप अपने दोस्तों के बीच में हीरो बनने की कोशिश करो। नेक्स्ट चीज़ आपको करनी है दोस्तों वो ये है कि आप एक भी टेस्ट मत लगाओ। आप सीधा एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे और आपके अंदर का इतना जीनियस हावी है कि आप उस एग्जामिनेशन में एग्जैक्टली वो, वो चीज़ करेंगे बिना प्रैक्टिस के जो एक आदमी को करना चाहिए। नेक्स्ट चीज़ वो ये है कि जितने भी इंजीनियर्स हैं ये समझ लो कि मैथ्स तो है, क्वालिफाइंग है सी सेट, हमसे तो बन ही जाएगा, तो सी सेट तो हमारे बाएं हाथ का खेल है, ये मान के आप चुपचाप घुस जाओ, जो भी होगा सेकेंड हाफ में देखा जाएगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि करंट अफेयर्स को इग्नोर करो। करंट अफेयर्स से कितने क्वेश्चन आते हैं, पांच क्वेश्चन आते हैं, छह क्वेश्चन आते हैं, उसके लिए मेरे को दो दो तीन तीन मैगजीन पढ़ने पड़ती है। क्यों पढ़ेंगे इतने ज़्यादा मैगजीन? जस्ट करंट अफेयर्स को इग्नोर करो दोस्तों। पहले से कट ऑफ डिसाइड करके जाओ। पिछले दस सालों से कट ऑफ जा रहा है एक सौ बीस नंबर, एक सौ बीस नंबर, तो आप सिर्फ एक सौ बीस नंबर का कट ऑफ अपने दिमाग में लेके जाइए। बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए कि उस साल का क्वेश्चन पेपर किस प्रकार सेट हो रहा है। पहले से कट ऑफ आप गेस करके जाओ। रैंडमली गूगल करो कि कोई भी, अ, अस्सी नंबर से लेके डेढ़ सौ नंबर के बीच का एक रैंडम नंबर पिक कर लो। अगर वो बोलता है कि एक सौ तेरह जाने वाला है कट ऑफ, तो एक सौ तेरह के ही हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ। नेक्स्ट चीज़ वो ये है कि बिल्कुल रिस्क मत लो। अगर साठ क्वेश्चन आपको बनते हैं तो साठ क्वेश्चन बना दो, नेक्स्ट दस पंद्रह क्वेश्चन और अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो साठ के साठ है वो आपके करेक्ट हो जाएंगे, ना उनमें विलोपित होंगे, ना इनके आंसर्स में कोई कंट्रोवर्सी होगी, ना आपसे कोई सिली मिस्टेक होने वाली है। आपके एक सौ बीस नंबर तो बिल्कुल फिक्स है और गूगल ने कह दिया है कि एक सौ तेरह जाने वाला है कट ऑफ, तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने का। नेक्स्ट चीज़ें हैं जो वो है ये है कि सेफ जोन में खेलो, रिस्क नहीं लेना है हमको, सेफ जोन में खेलना है। मुझे जो क्वेश्चन बनते हैं, जो मैं पढ़ के आया हूँ, आई हूँ, बस मैं वही सॉल्व करूँगी। बाकी जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन दिख रहे हैं उसमें मैं कोई भी लॉजिक लगा के इग्नोर करने का, एलिमिनेट करने का, ऑप्शन एलिमिनेट करने का बिल्कुल भी प्रयत्न नहीं डालूंगी। तो बिल्कुल सेफ जोन में खेलिए। नेक्स्ट चीज़ ये है कि सी जी जी एस के जो ईजी क्वेश्चन है उसमें आप ज़्यादा दिमाग लगाओ कि मतलब ये तो ये भी हो सकता है, ये तो ये भी हो सकता है, ये रॉक स्ट्रक्चर तो दोनों जगह मिलता है। जो पॉपुलर क्वेश्चन है, जो पॉपुलर आंसर्स लिया जा रहा है जिनका साल बाय साल, उसको इग्नोर करो। आप स्पेसिफिकली अपना दिमाग लगाओ और उसको एकदम एक्सेप्शनल कंडीशन खोजने का सोचो और ये सोचो कि सब लोग तो ये वाला ऑप्शन मार के आएंगे, लेकिन जब मैं इसका दूसरा ऑप्शन मारूंगा वो सही हो जाएगा तो मैं हीरो बन जाऊंगा। ठीक है, तो हमेशा ये वाली चीज़ें आप अपने दिमाग में रखिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, लास्ट में अगर आपको फेल होना ही है तो चार लोगों से पूछ लो कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना सही रहेगा पेपर आने के पहले। अगर किसी ने कह दिया कि 65 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना सही होगा तो 65 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आओ। अगर कोई कहेगा कि 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना सही है तो 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आओ। ये दोस्तों चीज़ें हैं। और इसके बाद सबसे बड़ी चीज़ जो आपको पता होना चाहिए कि कुछ भी प्लान मत करो, नियतिवाद पे विश्वास रखो कि भाई जैसा किस्मत है वैसा होगा, जैसी डेस्टिनी होगी वैसा होगा। अगर किस्मत में लिखा होगा कि इस बार PRELIMS क्लियर होना है तो होगा। प्लान करने की ज़रूरत नहीं है, सब्जेक्ट मैनेज करने की ज़रूरत नहीं है, अपने हिसाब से चीज़ें होती हैं। कोई भी चीज़ वक्त के पहले नहीं होती है, तो ये मान के चलो और अपना सिलेबस उसी प्रकार से पढ़ो, बिना प्लानिंग के जाओ, जितना मन करता है पढ़ो, जितना मन नहीं करता है वापस आ जाओ, अपने मूड के हिसाब से चलो, बिल्कुल भी कुछ प्लान करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें हैं जिनको आप फॉलो करेंगे तो CGPSC PRELIMS में डेफिनेटली डेफिनेटली फेल हो जाएंगे। तो all the best with that, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।